Welcome to Zero Se Genius Tak। इस वीडियो क्विज टेस्ट में आपसे पूछे जाएंगे gk जीएस के 40 ऐसे सवालों को जो हर साल आपके प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, इसलिए आप इस वीडियो क्विज टेस्ट को ध्यान से खेलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल है, कितने वर्ष के अंतराल पर राष्ट्रीय जनगणना होती है? आपको जवाब सोचने के लिए मिलेंगे 5 सेकंड का समय, जो शुरू होते हैं अब। कितने वर्ष के अंतराल पर राष्ट्रीय जनगणना होती है? आंसर है ऑप्शन नंबर ए, 10 वर्ष के अंतराल पर। क्वेश्चन नंबर 2, कंप्यूटर के बुनियादी संरचना का विकास किया था। ये सवाल हाल ही के एनटीपीसी एग्जाम में आया था। सही आंसर है option number C, Charles Babbage. Question number 3, 1857 के गद्दर के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? सही आंसर है option number A, Lord Canning. Question number 4, सौर सेलों में प्रयुक्त होने वाले मुख्य पदार्थ कौन सा है? ये सवाल एसएससी एलडीसी एग्जाम में आया था। सही आंसर है option number A, silicon. Question number 5, Bharat का प्रथम स्टील प्रोजेक्ट शहर स्थापित किया गया। ये भी सवाल आपके समझ लो कि हिस्ट्री का है और बहुत बार आया है। आंसर हो जाएगा option number B, Jamshedpur, Jharkhand में स्थित है, स्थापित किया गया था। क्वेश्चन नंबर 6, डैश एक इनपुट डिवाइस का उदाहरण है। सही आंसर हो जाएगा option number C, scanner. Question number 7, Onam कहाँ का लोकप्रिय त्योहार है? सही आंसर है option number C, Kerala. Question number 8, double रोटी में प्रयुक्त किए जाने वाला बेकिंग पाउडर क्या होता है? सही आंसर है option number B, sodium bicarbonate. Question number 9, Bharat Ratna पाने वाला खेलों का पहला व्यक्ति कौन है?
सही आंसर हो जाएगा option number C Sachin Tendulkar, जो सबसे युवा हैं भारत रत्न पाने वाले। क्वेश्चन नंबर टेन, दो या दो से अधिक के शुद्ध पदार्थों को किसी भी अनुपात में मिला देने से क्या बनता है? हच पच। आप देख लीजिए, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी मिश्रण बनता है। और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो आप अपने फोन के इंटरफेस के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन को ऑल कर दीजिए, क्योंकि ये चैनल आपके सिलेबस पे वर्क करता है। धन्यवाद। आगे सवाल है, इनमें से एक मौलिक अधिकार नहीं है। ध्यान से देखिए। सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी संपत्ति का अधिकार। क्वेश्चन नंबर बारह, कौन सा पुरस्कार केवल रक्षा कर्मियों को दिया जाता है? बहुत अच्छी सवाल है। कौन सा पुरस्कार केवल रक्षा कर्मियों को दिया जाता है? आंसर है option number D Ashok Chakra. Question number तेरह, मंत्रिमंडल सचिवालय किसके अधीन होता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी प्रधानमंत्री के। क्वेश्चन नंबर चौदह, हाल ही में राष्ट्रीय एकता दिवस कब मनाया गया है? ध्यान से देखिए, आंसर आपको समझ आ जाएगा, सरदार पटेल से संबंधित है। सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी इकतीस अक्टूबर को। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, भारत में चुनाव के सबसे छोटी इकाई क्या है? भारत में चुनाव के सबसे छोटी इकाई क्या है? आंसर है ऑप्शन नंबर ए ग्राम पंचायत। क्वेश्चन नंबर सोलह, राष्ट्रपति को वेतन कितना प्रदान किया जाता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए पांच लाख पर मंथ। सोच लीजिए। क्वेश्चन नंबर सत्रह, लोकसभा में अधिकतम कितने सदस्य जा सकते हैं? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी पांच सौ बावन। क्वेश्चन नंबर अठारह, निम्नलिखित में से कौन सा एक सबसे सूखा स्थान है?
सही आंसर है option number C Leh. Question number 19, State Bank of India का मुख्यालय किस शहर में स्थित है? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर्स। आंसर है option number B Mumbai. Question number 20, बादल किसके बने होते हैं? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी जल की बूंदों के। क्वेश्चन आगे है, ब्लैक हिल, ब्लू हिल तथा ग्रीन हिल नामक पहाड़ियां किस देश में स्थित है? ये सवाल एसएससी वाले 10 बार से भी अधिक बार पूछे होंगे। आंसर हो जाएगा option number B America. Question number 22, निम्न में से कौन सा शहर वास्तुकला की दृष्टि से नियोजित शहर है? ये भी सवाल हाल ही के एग्जाम में आया था। सही आंसर हो जाएगा option number D Chandigarh. Question आगे है, सूर्य की ऊर्जा किस माध्यम से उत्पन्न होती है? सूर्य की ऊर्जा किस माध्यम से उत्पन्न होती है? सन। आंसर है ऑप्शन नंबर ए नाभिकीय संलयन। क्वेश्चन नंबर 24, थॉमस कप किस खेल से जुड़ा हुआ है? थॉमस कप किस खेल से जुड़ा हुआ है? सही आंसर है option number B badminton. Question number 25, संविधान का अनुच्छेद 360 किससे संबंधित है? ध्यान से देखिए, अनुच्छेद 360 के बारे में आपको पता है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वित्तीय आपात से संबंधित है, जो कि हमारे देश में कभी नहीं लगा है। आगे सवाल है, राष्ट्रपति पद के लिए चुनाव किसके द्वारा कराया जाता है? आंसर आपको पता होगा, आंसर है ऑप्शन नंबर डी निर्वाचन आयोग के द्वारा। क्वेश्चन आगे है, पृथ्वी का जल चक्र किसके द्वारा संचालित होता है? पृथ्वी का जल चक्र किसके द्वारा संचालित होता है? आंसर है ऑप्शन नंबर सी सूर्य के द्वारा। आगे प्रश्न है, कंप्यूटर के संदर्भ में लैन का क्या तात्पर्य है? सही आंसर है option number B local area network. Question number 29, समुद्री जीव ऑक्टोपस के खून का रंग कैसा होता है? एसएससी एग्जाम में ये सवाल भी बहुत, मतलब देखा जाए तो बहुत बार पूछा है ऑक्टोपस। ओके, आंसर है option number B blue colour का उसका खून का रंग होता है, नीला कलर का। आगे सवाल है, मानव शरीर में सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? सही आंसर है option number C stapes. Question आगे है, कान के पास से होता है। प्रसिद्ध यात्री जहाज टाइटैनिक किस देश का था? टाइटैनिक किस देश का था? सही आंसर हो जाएगा option number C Great Britain. Question आगे है, निम्न में से कौन सा राष्ट्रपति अपने पद पर दो कार्यकाल के लिए बने रहे? क्वेश्चन एक बार फिर से सुन लीजिए। निम्न में से कौन सा राष्ट्रपति अपने पद पर दो कार्यकाल के लिए बने रहे, यानी कि लॉन्ग टाइम के लिए रहे थे? और हिंट्स आपको पता है, प्रथम राष्ट्रपति भी रहे थे। आंसर है option number C doctor Rajendra Prasad. आगे प्रश्न है, भारत के राष्ट्रपति राज्यसभा में कितने सदस्यों को नामांकित कर सकते हैं? सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए बारह। आगे सवाल है, इस आधुनिक दुनिया में सूचना राजपथ किसे कहा जाता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इंटरनेट को। क्वेश्चन नंबर पैंतीस, लोकल सॉरी लोकसभा के पहले अध्यक्ष कौन थे? लोकसभा के पहले अध्यक्ष कौन थे? आंसर है option number A G V Mavalankar. और ये भी सवाल आया था 2021 के रेलवे एग्जाम में। निम्न में से राज्य मंत्री परिषद का निर्माता कौन होता है? ध्यान से देखिए, राज्य मंत्री परिषद का निर्माता। आंसर है ऑप्शन नंबर सी मुख्यमंत्री। क्वेश्चन आगे है, Tata iron and steel company की स्थापना कब की गई? ये सवाल आपको पता चल गया। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 1907 ईस्वी में। आगे सवाल है, किस देवता के लिए ऋग्वेद में पुरंदर शब्द का प्रयोग हुआ है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी भगवान इंद्र के लिए। आगे सवाल है, हाल ही में भारत सॉरी हाल ही में भारत सरकार द्वारा किस नए मंत्रालय का गठन किया गया?
बहुत अच्छे सवाल हैं और आपके एग्जाम में एक बार आ भी गया। भारत सरकार द्वारा किस नए मंत्रालय का गठन किया गया? आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जल शक्ति मंत्रालय। क्वेश्चन नंबर 40, राष्ट्रपति क्षमादान किस अनुच्छेद के अंतर्गत देते हैं? ये सवाल हमने पिछले 40 क्वेश्चंस वाले वीडियो के क्यू फॉर यू में पूछे गए थे। आंसर है ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद 72 के द्वारा। तो आपके लिए एक सवाल है, निम्न में से कौन इनपुट इकाई है? यदि आप राइट आंसर बता सकते हैं तो सिंपली आपको कमेंट बॉक्स में जाना है, वहां पे लिखना है क्यू फॉर यू और इसके राइट आंसर। तो मिलता है फिर अगले वीडियो क्लास में। अपना ध्यान रखिए, वीडियो अच्छा लगा तो शेयर भी कर सकते हैं। मिलता हूं फिर, खुश रहा करिए। जय हिंद, जय भारत।